स्कूटर मार्केट में फिर से कब्जा जमाने के इरादे से बजाज आटो चेतक स्कूटर को दोबारा बजार में उतार सकती है रिपोर्ट्स के अनुसार पूरी तरह नए अफ्तार में बजाज शेतक को अगले साल लॉंच किया जा सकता है और इसकी कीमत सत्तर हजार रुपए हो सकती है बजाज आटो का एक समय स्कूटर सेगमेंट में दबदबा था इस सेगमेंट में कमपनी का मार्केट शेर 50 फीसदी से अधिक होता था बजाज ने 2009 में चेतक स्कूटर को बंद कर दिया अभी बजाज का स्कूटर में मार्केट सेगमेंट करीब 15 फीसदी है अगर ऐसा होता है तो सीधे तोर पर चेतक से हॉंडा की एक्टिवा को टक कर मिलने वाली है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बजाज अपनी चेतक ब्रांट को रिलाउंच कर सकती है नए बजाज चेतक की तस्वीरे यीख हुई है दावा किया जा रहा है कि तस्वीरे नए चेतक की पेटेंट है इसका नाम चेतक शीख रखा जाएगा नए बजाज शेतक स्कुटर की कीमत 70,000 रिपे हो सकती है इसके साथ ही शेतक का इलेक्ट्रिक वर्जन भी भारतिय बजार में लॉंच किया जा सकता है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि नए बजाज शेतक में USB Charging Point, CBS Bracks, बड़ा Fuel Tank और Oval Shaved Headlamps होंगी नए मॉडल में 125 घंद सेंटीमीटर एर कूल्ड इंजन दिया जा सकता है यह इंजन 9 रिंग, 10 BHP पावर और 9 नीटन मीटर टॉप जेनरेट कर सकता है नए बजाज शेतक का मुकाबला Honda Activa, Piaggio Vespa और Aprilia के टॉप वेरिंट्स से हो सकता है मीडिया में जो तस्वीरे लीट हुई हैं उनमें बजाज शेतक का नया अफ़तार Unisex स्कूटर है इसमें आरामदायक राइडिंग पुजिशन, अंडर सीट स्टोरेज, अफ्राइड हैंडल वार, वाइड फूट पेड्स और यूटूब कनेक्टिविटी से लेस और डिजिटल कंसोल दिया जाएगा